दोस्तों क्या आप अपने मुबाइल फोन के अंदर एफम वाटसब का यूज करते हैं अगर आप अपने मुबाइल फोन के अंदर एफम वाटसब का यूज करते हैं तो अपने एफम वाटसब को आप कैसे अपडेट करेंगे वही आपके साथ सेयर करने वाले हैं क्याकरकार वाट्सप को latest version में update कैसे किया जाता है हम आपको बताते हैं जैसे आप यहाँ पर अपने जी वी WhatsApp को योज करते हैं तो मैंने अपने जीवी WhatsApp को last version में update कर लिया है जैसा कि आप देख पा रहोंगे, लेकिन आप अपने फोन में efm WhatsApp इस्तेमाल करते होंगे तो efm WhatsApp को आप latest version में update कैसे करेंगे, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं, efm WhatsApp के अंदरे एक नया version आ चुका है जिसका जो वर्जन है वो है 9.65 का यानि कि आप कह सकते हैं 9.65 का तो हम सभी लोग जानते हैं अगर हम अपने EFM WhatsApp को अपडेट नहीं करते हैं तो कुछ दिनों के बाद हमारा EFM WhatsApp चलना बंद हो जाता है यानि कि फिर हम उसे यूज नहीं कर पाते हैं तो अगर कार EFM WhatsApp को लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कैसे किया जाता है कहां से करेंगे और आपका क्या तरीका है तो यहां पर आपको दो आसान तरीके बताएंगे जिनका आप हमेशा यूज कर सकते हैं आपको कोई भी परिसानी नहीं मिलेगी जब भी यहां पर EFM WhatsApp के अंदर एक नया वर्जन अपडेट आएगा वो आपको इन दो तरीके जगहे पर मिल जाएगा जो आपको बताने वाले हैं पहला तरीका है अगर आप टेलिग्राम चलाते हैं तो बहुत ही आसान है आपको अपने फोन में टेलिग्राम ओपन करना है और आपको सर्च करना होगा बढ़िया टेक और यह चैनल आ जाएगा यह चैनल जो है यह मेरा ही है और यहां पर हम आपको EFM WhatsApp का लेटेस्ट वर्जन जो फाइल है हम यहां पर दे देते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अब आप इस पर क्लिक करके इसे डाउनलूड कर लिजे और यहां से बहुत लोगों ने डाउनलूड किया है जैसा कि आपको दिखाय दे रहा होगा वो हमारे चैनल को जोईन करे हैं और जब हम यहां पर लेटेस्ट वर्जन का फाइल देते हैं तो वो तुरंत यहां से डाउनलूड करके इसे अपडेट कर लेते हैं तो आप भी हमारे टेलीग्राम को जोईन करिए और यहां पर आपको लेटेस्ट वर्जन फाइल मिल गेंगे इसके लिए अपको सर्च बार पर क्लिक करना हैं यहां पर आपको टायप करना होगा एी से जिख करने के बाद आपके सब्सक्राइब निकल कर आ जाएगा एफम वाट्स अप अप्डेट बढ़िया टेक और यहां पर वर्जन आ जाएगा अब आप इस पर क्लिक कर दीचे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यह साइड इस तरीके से open हो जाएगा और आपको बता दें यह मेरा ही website है तो यहाँ पर भी आपको कोई भी परिशानी नहीं होगी और यहाँ पर मैंने आपको हमेशा latest version का ही file देते हैं और आप यहाँ से भी download FM WhatsApp और नीचे आएंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा FM WhatsApp अपडेट और यहाँ पर आपको इसका नाम दिखाए देगा अब आपको करना क्या है कि आपको इस बटन पर क्लिक करना होगा यह तो आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा तो आपको नीचे मिल जाएगा यहाँ पर म पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके समने पेज आजाएगा आपको download बटन पर क्लिक करना है जैसे आपके डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे आपके समने details आजाएगी details पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेका FM WhatsApp का जो latest version file है वो आपका download होना start हो चुक तो फिर आप अपने file पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको update बटन मिल जाएगा फिर आप इसे update बटन पर क्लिक करके इसे आप update कर लेंगे तो यह वो आसान तरीका है जिसका आप यूज करके अपने FM WhatsApp को latest version में update कर सकते हैं कोई भी आपको परिशानी नहीं मिलेगी और मैंन लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा तो मिलते हैं next वीडियो में इस वीडियो के लिए इतना ही